पानी के अंदर डूबा रहता है और सिर्फ चार महीने उसके दर्शन किये जाते हैं आज हम आपको इसी मंदर के बारे में विस्तार से बताएंगे इससे पहले हे प्रवो जो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में जैसनातन धर्म लिखकर हमें फॉलो करेगा उसकी हर इच्छा पूरी हो ऐसी किरपा करना मित्रो ये मंदर इस्तिते हमाजर प्रदेश में और इस मंदर का नाम है बात्थू की लड़ी माना जाता है कि अग्यातवास के दोरान पार्नवान ने यहाँ एक दिन स्वर्ख की सीड़ी बनाने की कोसिस की थी लेकिन वैं कामियाब नहीं हो पाये थे लेकिन कभी आप इस मंदर में जाओगे तो आज भी वहाँ पर आपको 40 सीड़ीयां बनी हुई मिलेंगी वित्रों यहाँ पर आठ छोटे छोटे मंदर हैं जो की आठ महीने पानी के अंदर रहते हैं जब वैं आठ महीने बाद पानी से बाहर निकले तो वैसे के वैसे रहते हैं ना तो कोई काट लगता है ना ही कोई चीज खराब होती है जो कि बहुत आश्चर जनक चीज है क्योंकि ऐसा मुम्किन नहीं है यही हमारे सनातन धर्म की सकती है और इस रहष्य के बारे में वग्यानिक भी आज तक कुछ पता नहीं लगा पाए है इसी तरह के वीडियो से छोड़े रहने के लिए इस्तरम क्रियेशन्स को सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे इस वीडियो को सेयर करना ना भूले